बच्चों और दोस्तों, एक बार फिर से आप लोग सामने देखिए रीजनिंग की बहुत ही इंपॉर्टेंट आप लोगों के सामने वीडियो लेकर के आया हूँ। इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन। ये जो टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन है दोस्तों, ये इसमें ज़्यादातर आप लोगों को हाई लेवल के क्वेश्चन मिलेंगे, इजी क्वेश्चन कम मिलेंगे। जो आप लोगों को स्क्रीन पर दिख रहे हैं इतने ही लगभग इजी क्वेश्चन होंगे, यानी चार पाँच, बाकी सब हाई लेवल के क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तो उसके लिए आप तैयार रहिएगा, लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आप SSC, railway, bank, UP police, constable, BEd, RPF और भी बहुत सारे जो गवर्नमेंट आपके एग्जाम की तैयारी करें या फिर इंट्रेंस की तैयारी करें, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि निम्नलिखित शब्दों को तार्किक क्रम में व्यवस्थित कीजिए, यानी इसको सीरियल क्रम में लिखना है। और ये दिया हुआ क्या, सीरियल क्रम में नहीं दिया हुआ, इधर उधर इसका पैटर्न बिगड़ा हुआ है। तो देखिए सबसे पहले इसमें दिया क्या है, पहले नंबर पर तितली है, दूसरे पर कोकून है, तीसरे पर अंडा है, चौथे पर कीड़ा है। जब भी ऐसा क्वेश्चन रहे तो हमें करना क्या रहता है कि ये लो लेवल से, जैसे मतलब स्टार्टिंग पॉइंट से एंडिंग पॉइंट की तरफ बढ़ना है, यानी स्टार्टिंग पॉइंट कहाँ से होता है, स्टार्ट कहाँ से होता है वो चीज़, और ख़त्म कहाँ से होती है। या फिर अगर छोटे बड़े की बात कर रहा हो तो हमें सबसे पहले छोटा लेना, उससे बड़ा, उससे बड़ा, यानी कि आरोही क्रम में आपको सजा करके लिखना है। तो इस टाइप का अब वो क्वेश्चन पर डिपेंड करता है कि आपको क्या करना है इसमें। अब मान लीजिए कि यहाँ पर दिया हुआ है तितली, कोकून, अंडा, कीड़ा। तो इसमें सबसे पहले तितली तो आप लिख नहीं सकते, जो कि पहले नंबर पर दिया हुआ है। तितली आती कहाँ से है, आप कहेंगे कि अंडे से सारा पैटर्न शुरू होता है, सारी चीज़ें अंडे से शुरू होती है, यानी तीसरा नंबर पहले पर लिखेंगे। अब उस अंडे से हमें मिलता क्या है, तितली का बच्चा जो होता है वो कीड़े के रूप में निकलता है, कीड़ा यानी चार नंबर। और वही कीड़ा थोड़ा सा और बड़ा होता है तो कोकून बनता है, क्या कोकून, तितली का कोकून बनता है। और उसके बाद जब वो बड़ा होता है तो बटरफ्लाई यानी तितली बन जाती है। ये होता है सही क्रम तीन चार दो एक। तो देखिए तीन चार दो एक आपका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों अगर आप देखेंगे तो ये ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, और मैं बता दूं कि ये बिल्कुल हाई लेवल का क्वेश्चन है। क्या हाई लेवल का, इसलिए बहुत ज़्यादा आपको दिमाग इसमें लगाने की ज़रूरत है। इजी मेरी वीडियो में आप देखेंगे जितनी भी वीडियो है उसमें आपको इजी क्वेश्चन कम मिलेंगे। मेरी वीडियो में ज़्यादातर हाई लेवल के ही क्वेश्चन मिलते हैं, क्योंकि एग्ज़ाम में दोस्तों इजी क्वेश्चन अब नहीं आते हैं। अगर आप लोगों के सामने 25 क्वेश्चन रीजनिंग के हैं तो उसमें 5 ही क्वेश्चन इजी देगा, बाकी 20 क्वेश्चन हाई लेवल के डाल देता है, आपको ये पता है। तो चलिए देखते हैं क्या कह रहा है कि राहुल और रॉबिन भाई हैं। क्या कह रहा है, रा, राहुल और रॉबिन भाई हैं। इसको हम कड़ियाँ जोड़ के करते हैं, कड़ियाँ जोड़ के करेंगे, इजी क्वेश्चन हो या हाई लेवल का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, सब ईजी हो जाएगा। जैसे मान लीजिए कि ये राहुल है, कैसे कड़ियाँ जोड़ेंगे, राहुल इंडिकेट कर रहा है किसके, रॉबिन के भाई को, तो रॉबिन के इस तरीके से एरो बनाएंगे और यहाँ पर रॉबिन लिखेंगे, ठीक, यहाँ पर क्या लिखेंगे, रॉबिन लिखेंगे और ऊपर दिखा देंगे कि भाई है।
क्या अब पता चला कि राहुल रॉबिन का भाई है। एरो का हमें ध्यान देना, अगर आप एरो इधर का बना देते हैं तो ये पता चलेगा कि रॉबिन राहुल का भाई है, लेकिन क्या क्या रहा है कि राहुल रॉबिन का भाई है। तो जिधर का रिश्ता आप दिखाए उधर ही आपको एरे का मुंह डाल देना है। चलिए आगे देखते हैं, प्रमोद रॉबिन के पिता हैं। अब इस पे ध्यान दीजिए, अब ऐसे नहीं बनाएंगे एरो, एरो एरो ऐसे बना देंगे अगर कि प्रमोद रॉबिन के पिता है तो क्या ऐसे होगा, नहीं, ऐसा लगेगा। यहाँ पर अगर हम पिता लिख देते हैं, अगर एरो गलती से करते हैं तो देखिए क्या गलती है, अब ऐसे करेंगे तो अब लगेगा कि रॉबिन प्रमोद के पिता है, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। तो एरो पर इसीलिए मैं कह रहा हूँ ध्यान देना। अब यहाँ पर क्या कह रहा है कि प्रमोद रॉबिन के पिता हैं, तो एरो इधर की बनाएंगे और अब प्रमोद को यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है, प्रमोद को, और दिखा देंगे कि इसके रॉबिन के पिता। तो यहाँ से कुछ चीज़ें अपने दिमाग में बैठाते हुए भी चलेंगे, जैसे रॉब प्रमोद जब रॉबिन के पिता है तो प्रमोद राहुल के भी पिता होंगे, क्योंकि रॉबिन राहुल क्या है, भाई हैं। इतना तो क्लियर है, कोई दिक्कत यहाँ पर? तो प्रमोद रॉबिन और राहुल दोनों के पिता हैं, ठीक। चलिए आगे, शीला प्रमोद की बहन है। क्या कह रहा है कि शीला जो है, शीला क्या है, प्रमोद की बहन है। आगे प्रेमा प्रमोद की भांजी है। अब यहीं पर प्रेमा नाम की है कोई, प्रेमा, और वो क्या है, प्रमोद की भांजी है। अब मुझको एक बात बताइए कि जो भांजी होती है, जैसे प्रमोद की प्रेमा क्या भांजी है, वो भांजी किसकी बेटी होती है? प्रमोद की जो बहन होगी उसकी जो पुत्री होगी वही तो उसकी भांजी होगी प्रमोद की। प्रमोद की बहन की पुत्री ही प्रमोद की भांजी होगी। और प्रमोद की बहन कौन है? यहाँ पर दिया भी है, शीला है। यानी यहाँ से अपने दिमाग में एक और रिलेशन निकाल लेना है कि शीला जो प्रेमा है इस शीला की पुत्री होगी, पुत्री होगी तभी तो जो है प्रेमा जो है प्रमोद की भांजी है। दिमाग में बैठ गई बात। हाँ जी, यहाँ पर देखिए प्रमोद की कह रहा प्रेमा भांजी है, ठीक। तो दोस्तों भांजी किस कंडीशन में लगती हैं? आपकी बहन की जो बच्ची होगी वही आपकी भांजी लगेगी, इतना तो क्लियर है। तो शीला प्रमोद की बहन है, यहाँ से ये रिश्ता निकल गया कि प्रेमा शीला की क्या होगी, पुत्री होगी। तो ये सारी चीज़ें अपने दिमाग में चलाते रहना है क्वेश्चन को सॉल्व करते समय, और बहुत ही स्पीड से करना है, ये मैं समझा रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें, टाइम लग रही है, समझ जाएंगे एक बार, स्पीड से धुआं धुआं कर लेंगे एग्जाम में। चलिए आगे कह रहा है सुभा शीला की नातिन है। आगे कह रहा है कि सुभा जो है इस शीला की क्या है, नातिन है। शीला की क्या है, नातिन है। अब ये बताइए शीला की नातिन किस कंडीशन में लगेगी, शीला की नातिन किस कंडीशन में लगेगी? यानी शीला की पुत्री की ये सॉरी कौन है यहाँ पर देखिए सुभा है, ये शीला नहीं है, यहाँ पे मिस्टेक हो गई, मैंने शीला डबल कर दिया, तो यहाँ पर सुभा कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप सुभा कर लीजिए, ठीक। सुभा क्या है, नातिन है। अब मुझको एक बात बताइए, जब ये सुभा शीला की नातिन है, इसका मतलब शीला की पुत्री की ये सुभा पुत्री होगी, यानी कि प्रेमा की ये पुत्री होगी।
प्रेमा की पुत्री होगी। तो इसी कंडीशन में तो शीला की नातिन लग सकती है, ये बात समझ में आ गई। चलिए आगे क्या कह रहा है, राहुल का सुबह से क्या संबंध है। अब भैया इस राहुल का पूछ रहा है, ये राहुल इस सुबह का क्या लगेगा यही पूछ रहा है। तो अब यहाँ से समझते हैं। देखिए राहुल रॉबिन का भाई है, तो उस कंडीशन में प्रमोद क्या हुए, राहुल के पिता हुए। अब राहुल की जो प्रमोद की बहन है वो राहुल की क्या लगेगी, फुआ लगेगी, ठीक है। फुआ की जो नातिन होगी, फुआ की यानी अपने अपने ऊपर रख लीजिए आप राहुल हैं, ठीक है, तो आपकी जो फुआ है उसकी जो नातिन होगी वो आपकी क्या लगेगी, आप कहेंगे कि वो तो मेरी भांजी लगेगी, यानी कि राहुल इस सुबह का क्या लगेगा, मामा लगेगा। वही पूछ रहा कि राहुल सुबह का क्या लगेगा, तो मामा लगेगा, क्योंकि सुबह क्या होगी, भांजी लगेगी। चलिए ऑप्शन देखिए, C is the right answer. Clear हो गई बात। तो ये सारी चीज़ें अपने माइंड में सेट करते हुए चलना है, तब जा कर के थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन था, इस टाइप के क्वेश्चन को आप सॉल्व कर लेंगे। इजी क्वेश्चन तो इस, इस मतलब ये जो मैं एरो वाला बताया हूँ तरीका, इजी क्वेश्चन तो आप चुटकी भर में कर लेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर चलिए देखते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है कि विक्रम बिंदु आर से चलना आरंभ करता है, यानी दिशा और दूरी, दिशा और दूरी का क्वेश्चन है। यहाँ पर देखिए पूरब साइड, दाईं साइड, पश्चिम साइड, बाएं साइड, दक्षिण नीचे और उत्तर ऊपर। अब देखिए ये बीच वाली दूरी को, दिशा को समझिए। उत्तर पूरब के बीच की दूरी को उत्तर पूरब कहते हैं, दक्षिण पूरब के बीच की दक्षिण पूरब कहते हैं, और दक्षिण पश्चिम के बीच की दूरी को दक्षिण पश्चिम कहते हैं, और उत्तर पश्चिम के बीच की दूरी को उत्तर पश्चिम कहते हैं। इस तरीके से आठ दिशाएं होती हैं और इन आठों दिशाओं पे पूरी दिशा दूरी खत्म हो जाती है। यही बातें हर वीडियो में मैं बताता रहता हूँ। हर वीडियो में इसलिए बतानी पड़ती है कि जो नए बच्चे देख रहे हैं वीडियो वो भी जान जाएँ। चलिए आगे कह रहा है विक्रम बिंदु आर से चलना प्रारंभ करता है तथा पश्चिम की तरफ सात किलोमीटर सीधा चलता है। मान लीजिए कि बिंदु यहाँ से आर से चलना प्रारंभ करता है, अब पश्चिम दिशा इधर है, कितना चल रहा है, सात किलोमीटर चलता है, ठीक है, सीधा चलता है। कह रहा है फिर बाएं मुड़ता है और दो किलोमीटर चलता है। देखिए पश्चिम दिशा में जाएंगे, बाएं मुड़ेंगे तो नीचे आएंगे और दो किलोमीटर आप देखेंगे सात किलोमीटर जब एक दूरी आपने मान ली कि इतनी दूरी सात किलोमीटर है तो उसी हिसाब से ही दो किलोमीटर चलाएंगे, यानी दो किलोमीटर इतनी करीब होगी। ये नहीं कि दो किलोमीटर इतनी बना दे, नहीं, उस हिसाब से ही आपको दूरी तय करनी है। अब बाकी की जितनी भी दूरियां रहेंगी, क्योंकि सात को मैंने तुमने मान लिया या हमने मान लिया कि इतनी दूरी है तो उस हिसाब से दो इतना होगा, ठीक। तो ये आपने क्या किया, बाएं मुड़ करके दो किलोमीटर चला। आगे कह रहा था पुनः बाएं मुड़ता है तथा चार किलोमीटर सीधा चलता है। अब ये जो दिशा है इस टाइम, ये दक्षिण दिशा नीचे वाली, और दक्षिण दिशा में जब कोई बंदा चलेगा तो अपने दाएं बाएं मुड़ेगा तो आप उसके दाएं मुड़ेंगे, यानी उसका उल्टा आप करना है। अब वो कह रहा है कि बाएं मुड़ता है और चार किलोमीटर चलता है, तो आप दाएं मुड़ेंगे और चार किलोमीटर चलेंगे। चार किलोमीटर इतना होगा सात के सापेक्ष में, सात इतना है तो इसका मतलब इतना तीन बचाएंगे इधर, तो उस हिसाब से दूरी चलनी है, वरना गलत हो जाएगा तुरंत, ठीक है। तो ये चार किलोमीटर चलता है।
कह रहा है वो आर से किस दिशा में, कह रहा है कि वो आर से, यानी ये आर है और यहाँ पर आ गया है, तो ये दिशा पूछ रहा है कि कौन सी है, तो वही जो क्या कहते हैं एक्स और वाई अक्ष वाला बना देते हैं। अब ये देखिए आपकी नीचे वाली दक्षिण दिशा थी, इधर वाली पश्चिम थी, और उसी के बीच की दिशा की बात कर रहा है, तो यानी दक्षिण पश्चिम हो जाएगी। बस हो गया काम। इस तरीके से दोस्तों ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है, क्वेश्चन से ही स्टेप बाय स्टेप किया जाता है। जैसे आपने ब्लड रिलेशन का किया वैसे ही है। दक्षिण पश्चिम देखिए option B is the right answer. Next question देखते हैं। यहाँ पर देखिए क्या है, कह रहा है कि एफ के पास एस से कम लेकिन जी से अधिक धन है। यहाँ पर कम ज़्यादा एज की बात हो, मोटे पतले की बात हो, धन की बात हो, तो हमेशा लेस, देखिए ग्रेटर और लेस का यूज़ करेंगे इस चिन्ह का। इससे क्या होगा, सफाई भी रहेगी, समझने में आसानी भी रहेगी। चलिए करते हैं। एफ के पास एच से कम, कह रहा है कि एफ के पास क्या कह रहा है, एच से कम, यानी कि एच से कम लेस देन एच, बट लेकिन कह रहा है जी से अधिक धन है, लेकिन जी से अधिक धन है। एक काम करते थोड़ा सा दूरी पर इसको लेते हैं, क्योंकि बीच में किसी को एडजस्ट करना रहेगा तो हम एडजस्ट कर लेंगे, दोबारा काटा पीटी ना करना पड़े, क्योंकि एग्जाम में हमारे पास इतनी टाइम नहीं होती। इस तरीके से थोड़ा सा दूरी बना करके कीजिएगा, ठीक है। आगे कह रहा है ई के पास एफ से अधिक लेकिन एच से कम धन है। आगे कह रहा है ई के पास एफ से अधिक, ई के पास अगर हम ई को यहाँ पर रखें और ऐसे देखाएं एफ से अधिक तो लेकिन एच से कम हो गया। ई के पास एफ से अधिक देखिए ग्रेटर और लेस देन एच, यानी कि एच से कम धन है। बात हो गई बराबर। इस तरीके से मैंने सेट कर दिया। तो इसी तरीके से मैं, इसीलिए मैंने कहा था कि जगह छोड़िएगा, किसी और को सेट करना। अब कह रहा है कि सबसे गरीब कौन है, तो सबसे देखिए H is greater than E, यानी एच को ई से अधिक है, ई को एफ से अधिक धन है और एफ को जी से अधिक धन है, तो सबसे लास्ट वाला कौन है, जी है, इसको सबसे कम धन है, यानी सबसे गरीब हुआ। Option D is the right answer. समझ में आया। नेक्स्ट, अब यहाँ पर दोस्तों क्या कह रहा है, दिशा, ये तो सीटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन है। क्या कह रहा है कि राजा कोमल रूपा स्नेहा तथा तरुण एक पंक्ति में दक्षिण की ओर मुख करके बैठे हैं। दक्षिण की ओर देखिए दोस्तों, अभी मैंने सारी चीज़ें बताई है। दक्षिण की तो मुख है तो इस तरीके से कई बंदे हैं, एक दो तीन चार पाँच बंदे, पाँच बंदे हैं, पांचों के दक्षिण, दक्षिण की तरफ मुख अगर रहेगा तो आपको एक काम करना है, जिधर आपका बायां उधर आपका दायां कर लेना है, और जिधर आपका दायां उधर आपका बायां, क्योंकि दक्षिण दिशा में हमेशा आपका उल्टा हो जाता है। जैसे उसका दायां आपका बायां, उसका बायां आपका दायां। अगर उत्तर में रहेगा तो जिधर आपका दायां उधर ही दायां बनाएंगे, जिधर बायां रहेगा उधर ही बायां बनाएंगे। उत्तर कंडीशन में किस दिशा में, जब ऊपर की तरफ ऐसे दिशा रहेगी, लेकिन नीचे वाले में उल्टा हो जाता है। बस इतना समझ लीजिए। आगे चलिए पढ़ते हैं। कह रहा राजा तथा कोमल एक साथ बैठे हैं। राजा तथा कोमल, अभी यहाँ पर सेट नहीं करेंगे। राजा तथा कोमल कह रहा है इस तरीके से पड़ोस में एक साथ बैठे हैं। ऐसा भी हो सकता है कि कोमल इधर हो, कोमल इधर हो और राजा इधर हो, क्योंकि ये कंफर्म नहीं कर रहा कि राजा के दाएं में कोमल है कि कोमल के बाएं में राजा है, तो इसलिए दो कंडीशन लेकर के चलेंगे, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। आगे पढ़िए, सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। कह रहा है कि रूपल पश्चिम छोर पर बैठी है, पश्चिमी छोर किधर है, इधर है, तो कौन बैठा है भाई, रूपल बैठी है, तो रूपल को बैठा दीजिए पश्चिमी छोर पर। जो एकदम फिट बैठ रहा है उसको बैठाइए, जो नहीं बैठ रहा उसको बाहर रखिए, बाद में बैठाएंगे। आगे कह रहा था स्नेही पूर्वी छोर पर है, तथा स्नेहा कह रहा है कि पूर्वी छोर पर है, तो पूरब इधर है, तो स्नेहा को हम पूर्वी छोर पर इस साइड बैठा देंगे, ठीक है, पूर्वी छोर पर स्नेहा है।
आगे क्या कह रहा है, तरुण कोमल तथा रूपल का पड़ोसी है। तरुण को कह रहा है कि कोम, रूपल और कोमल, कोमल आपकी ऊपर वाले में मैंने सेट किया है, तो क्या करेंगे, तरुण को कह रहा है रूपल, रूपल इस साइड है, देखिए जो पश्चिमी छोर पे मैंने बैठाया, तो हम तरुण को यहाँ पर लाएंगे क्योंकि रूपल का पड़ोसी है और कोमल का भी पड़ोसी है, तो कोमल यहाँ पर होना चाहिए, तभी तो तरुण क्या होगा, कोमल और रूपल दोनों का पड़ोसी होगा। तो कोमल को हम यहाँ पर रखेंगे। अब देखिए तरुण कोमल का भी पड़ोसी हो गया, तरुण रूपल का भी पड़ोसी हो गया। अब इस कंडीशन के हिसाब से एक जगह यही बच रही है, तो यहाँ पे हम राजा को रखेंगे तभी तो बात बनेगी, यानी नीचे वाला जो ये सेट था कोमल और राजा वाला वही सेट हो रहा है, ऊपर वाला सेट नहीं हो रहा है। देखिए कोमल इधर आया बाईं साइड, राजा दाईं साइड आ गया, आपके बात हो गई बराबर, खत्म। चलिए अब देखते क्वेश्चन क्या करें, मध्य में कौन बैठा है। जब पांच बंदे हैं तो दो तो इधर से काट दीजिए, दो तो इधर से काट दीजिए, बीच में कोमल है। Option C is the right answer. मजा आई। नेक्स्ट ये गणितीय संक्रिया क्वेश्चन है, कह रहा है यदि ए निरूपित करे गुणे को, बी निरूपित करे भाग को, सी निरूपित करे प्लस को, तो कह रहा है कि इसका मान क्या होगा। किसका मान, तो जो संख्या दी उसको लिख लेते हैं, जैसे अंक आठ है लिख लेंगे, ए है ए की जगह कह रहा है गुणा बना देंगे, तीन लिख लेंगे, सी की जगह दोस्तों क्या कह रहा है प्लस प्लस बना लेंगे, चौबीस लिख लेंगे, बी की जगह क्या कह रहा है भाग भाग बना लेंगे, बारह लिख लेंगे, यहाँ पर डी भी दे दिया है और डी यहाँ पर कुछ निरूपित कर नहीं रहा है, लेकिन गुणा भाग प्लस जब निरूपित कर दिया तो इससे पता चल रहा है डी माइनस को ही निरूपित करेगा, तो नहीं दिया अपनी तरफ से समझ लेते हैं, क्या दिक्कत है, मिसप्रिंट हुआ होगा। तो डी की जगह हम माइनस बनाएंगे और आगे क्या है उन्नीस है उन्नीस लिख लेंगे, बात खत्म। बोर्ड मास रूल कहता है चिन्हों में पहले भाग को निपटाइए, तो बारह से भाग दे देंगे, बारह दूना चौबीस हो जाएगा। उसके बाद कहता है गुणा कीजिए तो आठ तरीके चौबीस हो जाएगा, लिख लेंगे, प्लस था प्लस लिखेंगे, इधर माइनस है माइनस लिखेंगे, यानी चौबीस दो छब्बीस हो जाएगा, छब्बीस में से उन्नीस को घटाएंगे दोस्तों क्या आ जाएगा, सात आ जाएगा, यही आपका आंसर हो जाएगा, option B is the right answer. Next age problem का क्वेश्चन कह रहे दो लड़कों की आयु का अनुपात तीन संबंधित चार का, यानी प्रेजेंट टाइम की बात कर रहा है कि दो लड़के एक्स और वाई मान लेते हैं, उनकी आयु का अनुपात कह रहा है तीन संबंधित चार का। कैसे ट्रिकली सॉल्व करेंगे वो तरीका जानिए। दो लड़के हैं, उनकी प्रेजेंट टाइम में जो आयु थी उसका अनुपात तीन संबंधित चार का है। आगे कह रहा है तीन वर्ष बाद यह अनुपात चार संबंधित पाँच का हो जाता है। क्या हो जाएगा तीन वर्ष बाद, तीन वर्ष बाद, तीन वर्ष बाद क्या कह रहा है, तीन वर्ष बाद ये जो अनुपात है ये चार संबंधित पाँच का हो जाएगा। एक चीज़ पर ध्यान दीजिए, प्रेजेंट टाइम में अनुपात तीन संबंधित चार का था, यानी कि तीन वर्ष बाद अनुपात में कितनी वृद्धि हो रही है, प्लस वन की। इसमें भी देखिए अनुपात में कितनी वृद्धि हो रही है, प्लस वन की, दोनों में एक एक की वृद्धि हो रही है, कितने में, तीन वर्ष बाद, यानी कि तीन वर्ष की बात हो रही है। इससे ये पता चल रहा है कि एक यूनिट यानी एक अनुपात का मान लिखिए या एक यूनिट का मान लिखिए कितना हो गया, तीन वर्ष, क्योंकि एक यूनिट की वृद्धि हो रही है तीन वर्ष में, तीन वर्ष बढ़ रहा है तो एक अनुपात बढ़ रहा है, इसे ये पता चल रहा है कि एक अनुपात का मान तीन है। क्लियर। अब प्रेजेंट टाइम में x का जो अनुपात तीन था तो तीन का अनुपात यानी x की आयु यहाँ से निकालेंगे तो तीन का अनुपात का मान कितना हो जाएगा, एक अनुपात का मान तीन है तो तीन अनुपात का मान तीन गुणे तीन बराबर नौ हो जाएगा, यानी x की आयु नौ वर्ष निकल गई। इसी तरीके से y की आयु निकल जाएगी, उसका अनुपातिक मान चार है तो चार गुणे तीन कर देंगे यानी बारह वर्ष हो जाएगी। क्लियर।
और पूछ क्या रहा है, कह रहे इक्कीस वर्ष के बाद उनकी आयु में क्या अनुपात होगा। इक्कीस वर्ष बाद देखिए प्रेजेंट में उनकी आयु निकली है एक ठो की नौ और एक ठो की निकली है बारह। इक्कीस वर्ष बाद कह रहा है तो इसमें इक्कीस जोड़ दीजिए दोनों में, ठीक है। इक्कीस वर्ष बाद इनकी आयु कितनी हो जाएगी, एक ठो की तीस हो जाएगी और एक ठो की तैंतीस हो जाएगी। अब इनका अनुपात पूछ रहा है तो तीन संबंधित तैंतीस कर दीजिए और देखिए जिसे कट रहा है काट लीजिए, किससे कटेगा, तीन से कटेगा, तीन दहा में तीस और तीन ग्यारह यानी दस संबंधित ग्यारह, यही आपका आंसर हो जाएगा। Option D is the right answer. मजा आए कि नहीं? हर क्वेश्चन दोस्तों अपने आप में मजेदार है। नेक्स्ट यहाँ पर घड़ी का क्वेश्चन करें, एक घड़ी में चार बज के चालीस बजे के समय यानी चार चालीस हो रहा है, एक घड़ी में चार चालीस हो रहा है, देखिए ये चार पर है और ये आठ पर है, ठीक है, तभी चार चालीस होगा, ठीक। कह रहा है कि एक घड़ी में चार चालीस बजे के समय पर घंटे की सुई तथा मिनट की सुई के बीच का कोण क्या होगा। इस एंगल की बात कर रहा है, जो ठीठा मैंने एंगल दिखाया उसी एंगल की बात कर रहा है। तो यहाँ पे आठ से पहले हम सात पर जाएंगे, सात से पहले छः होगा, छः से पहले पाँच होगा। अगर दोस्तों हमें एक घंटे के बीच का कोण पता चल जाए, एक घंटे के बीच का कोण पता चल जाए तो चार से आठ बजे के बीच में चार घंटा होता है, फोर आवर। अगर एक घंटे के बीच का कोण पता रहेगा तो इसमें हम उतने ही से गुणा कर देंगे चार से, तो चार घंटे का कोण पता चल जाएगा, लेकिन उससे आंसर नहीं आएगा। अभी अभी एक चीज़ और मैं समझाऊंगा, उसके बाद लास्ट में आंसर बताऊंगा। चलिए फटाफट पहले कर लेते हैं, एक घंटे का कोण निकाल लेते हैं। यहाँ से देखिए, मान लीजिए कि कितना बज रहा है, एक बज रहा है, ठीक, एक है तो ये बारह पर होगी मिनट वाली सुई और घंटे वाली एक पर होगी। तो ये बताइए जब दो बचेगा तो ये पूरा एक चक्कर लगाए कि नहीं? कई घंटे में एक चक्कर लगाती है घंटे वाली सुई? आप कहेंगे कि बारह आवर में ये बारह घंटे में घंटे वाली सुई पूरा एक चक्कर लगाती है। बारह घंटे में ये एक और दो को छोड़ दीजिए। अब ऐसे समझिए कि एक चक्कर पूरा, ये चक्कर जो पूरा करती है घंटे वाली सुई, वो कितने घंटे में पूरा करती है? आप कहेंगे कि बारह घंटे में। और एक चक्कर में कितने डिग्री का कोण बनता है? आप कहेंगे तीन सौ साठ डिग्री का, यानी बारह घंटा में तीन सौ साठ डिग्री का कोण बनता है। तो एक घंटा में कितने डिग्री का कोण बनेगा? देखिए एक घंटे में मैंने कोण निकाल लिया, यहाँ से फटाक देना, सेकेंडों में टाइम लगी नहीं, ठीक। मैं डायरेक्ट कह सकता था कि तीस डिग्री का एक घंटे में कोण बनेगा, लेकिन आप सोचते कि कहाँ से आ गया, तो वो चीज़ जानना ज़रूरी था। अब यहाँ से मिनट वाला भी निकाल लेते हैं क्योंकि उसकी भी ज़रूरत पड़ेगी, कैसे अभी बताएंगे। यहाँ पे देखिए एक घंटे में तब तीस डिग्री का कोण बना है, तो एक घंटा बराबर होता है साठ मिनट, यानी साठ मिनट में तीस डिग्री का कोण बनेगा, यानी एक मिनट में कितने डिग्री का कोण बनेगा, तीस बटे में साठ इक्वल्स टू एक बटे में दो डिग्री का कोण बनेगा। चलिए अब यहाँ पर चूंकि चार से आठ बजे के बीच जो है वो चार घंटे का समय लेती है, यानी चार खाना बनेगा। देखिए चार से पाँच पर है एक खाना, पाँच से छः दो खाना, छः से सात तीन खाना, सात से आठ चार खाना। तो एक घंटा में तीस डिग्री का कोण बन रहा है, तो चार घंटा में कितने का बनेगा, एक सौ बीस डिग्री का। क्या ये सही हो जाएगा? नहीं होगा। क्यों? देखिए यहाँ से समझिए, जब दोस्तों पूरा चार बजेगा, पूरा चार बजेगा तो ये पूरा घंटे वाली सुई एकदम ठीक चार पर होगी। लेकिन जब ये चार चालीस होगा तो ये घंटे वाली सुई थोड़ा सा अंदर आ जाएगी, चार और पाँच के बीच में ऐसे, मान लीजिए छः, ये सात, ये आठ है, इस तरीके से होगा। ये क्या होगी, थोड़ा सा अंदर आ जाएगी, जिससे ये एंगल थोड़ा सा कम हो जाएगा, यानी 120 डिग्री में कुछ एंगल कम होगा। कितना कम होगा वो 40 मिनट, जो मिनट वाली दूरी 40 मिनट का सफ़र तय कर रही है, उसकी, उसका जो एंगल उसकी वजह से कम हो रहा है वही निकालेंगे। यानी एक मिनट में आपने एक बटे दो डिग्री का कोण निकाला तो दोस्तों 40 मिनट में कितने डिग्री का कोण निकलेगा, 40 गुणे एक बटे दो हो जाएगा, काट लीजिए यानी आएगा 20। इस 20 को ही हम क्या करेंगे, इसमें से घटा देंगे। यानी कि जब भी ऐसी कंडीशन बनेगी आपको ये देखना है कि कोण में वृद्धि हो रही है, अगर वृद्धि हो गई तो ये प्लस करेंगे, अगर कमी होगी तो माइनस करेंगे, सारी लॉजिक यही करेंगे। मान लीजिए कि पाँच बजकर बीस मिनट की बात हो रही हो, ठीक है, तो वही कंडीशन इसमें भी अप्लाई करेंगे। अब आप देखेंगे पाँच बीस कैसे बज रहा है, जैसे मान लीजिए पाँच बीस का मतलब यहाँ पर पाँच होगा और बीस कहाँ होगा, यहाँ पर होगा, ठीक है, तो आपको उस हिसाब से ही एंगल अप्लाई करना है। अब इस कंडीशन में क्या होगा, मान लीजिए चार पर होगी, ये पाँच पर होगी। अब यहाँ पर दोस्तों एंगल बन रहा है, वही पूछ रहा है, एक खाना का चार और पाँच बजे के बीच में एक खाना का अंतर है तो तीस लिख लेंगे। लेकिन ये जब बीस पर आई है तो ये थोड़ा सा वृद्धि कर जाएगी, पाँच बीस पर ये क्या घंटे वाली सुई थोड़ा सा बढ़ेगी, तो इस कंडीशन में एंगल को जोड़ेंगे, इस कंडीशन में जोड़ेंगे तो कितना जोड़ेंगे, जो ये बीस मिनट में बनेंगे, यानी कि बीस मिनट का मतलब दस, दस डिग्री बढ़ेगा, दस डिग्री बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा। देखिए बीस मिनट में दस डिग्री का कोण बनेगा, एक मिनट में आधा का बनना है तो बीस मिनट में कितने का बनेगा, दस डिग्री का, तो इसको जोड़ेंगे तो चालीस डिग्री आएगा। समझ में आ गई कहाँ घटाएंगे कहाँ जोड़ेंगे, ये बात समझना बहुत ज़रूरी था। तो यहाँ पे हम घटाएंगे तो वो आपकी सुई के ऊपर डिपेंड करता है, आप सुई ऐसे घड़ी की देख लेंगे कि घट रहा है कि बढ़ रहा है, बस काम निपटा लेंगे। यहाँ पे सौ आएगा, option D is the right answer. तो ये प्लस माइनस वाला मैटर बहुत जो है क्या हो जाता है आप लोगों के लिए बहुत दिक्कत खड़ी कर देता है, तो इसको समझाना बहुत ज़रूरी था। तो सारी चीज़ें समझ करके चलेंगे, हो सकता है कि वीडियो थोड़ा सा लंबी हो जाए लेकिन हर चीज़ समझना है। देखिए कैलेंडर का कह रहे यदि किसी अधिवर्ष में शुक्रवार के तीन दिन के बाद एक मार्च आता है तो बाईस नवंबर को सप्ताह का कौन सा दिन होगा। कह रहा है कि अधिवर्ष, अधिवर्ष मतलब जानते हैं जिसमें फरवरी क्या हो, फरवरी उनतीस की हो, यानी कि वो साल कितने का होगा, तीन सौ छाछठ दिन का, उसको अधिवर्ष कहते हैं। लीप ईयर जो कि चार से कटे और शताब्दी चार सौ से कटे उसको लीप ईयर कहा जाता है। समझ में आ गई बात। जैसे दो हज़ार चौबीस चल रहा है, ये लीप ईयर गुजरा है, फरवरी इसमें उनतीस की थी, क्योंकि ये देखिए चार से काट के देखिए चार पाँच बीस, चार चौका चौबीस कट गया। चलिए ये सारी चीज़ें समझिए। अब कह रहा है कि किसी अधिवर्ष के शुक्रवार के तीन दिन के बाद एक मार्च आता है। अब शुक्रवार मान लीजिए है तो इसके तीन दिन के बाद, यानी शुक्रवार का एक दिन के बाद, दो दिन के बाद, तीन दिन के बाद, शुक्रवार के एक दिन के बाद शनिवार, उसके बाद रविवार, उसके बाद सोमवार, तीन दिन के बाद कौन सा दिन आएगा, यहाँ पे मंगलवार आएगा।
मंगलवार। अब इस मंगलवार को कह रहा है कि एक मार्च आता है, कितना? एक मार्च आता है। तो कह रहा है कि 22 नवंबर को कौन सा दिन होगा। इसका कहने का सीधा सीधा मतलब ये है कि एक मार्च को मंगलवार पड़ रहा है उस अधिवर्ष में, तो 22 नवंबर को कौन सा दिन पड़ेगा। तो अधिवर्ष का यहाँ पे कोई मैटर नहीं होने वाला। क्यों? क्योंकि इसमें फरवरी शामिल नहीं किया है, इसलिए इसमें कोई मैटर हिस्सा नहीं लेगा अधिवर्ष। नॉर्मल तरीके से ही सोल्व करेंगे। अगर इसमें फरवरी, क्योंकि पहले ही फरवरी क्रॉस करके मार्च दे दिया है, तो फरवरी तो है नहीं, कोई बात नहीं, सीधा सीधा सॉल्व कर लेते हैं। क्या करेंगे, जितना भी महीना मार्च से नवंबर तक आ रहा है सबको लिख लेंगे। तो कौन सा कौन सा आएगा, मार्च आएगा, ठीक, अप्रैल आएगा, उसके बाद मई आएगा, उसके बाद जून आएगा, ठीक, उसके बाद जुलाई आएगा, उसके बाद अगस्त आएगा, उसके बाद सितंबर आएगा, उसके बाद अक्टूबर आएगा और उसके बाद नवंबर आएगा। अब यहाँ पर दो चीज़ें समझिए, जो नवंबर तक कह रहा है, बाईस नवंबर तक कह रहा है, तो उसको सिर्फ बाईस लिख लेंगे और कुछ नहीं करेंगे। और मार्च में एक दिन दिखा चुका है तो बाकी मार्च में कितना दिन बचा अब ये जानिए। देखिए अप्रैल, नवंबर, जून, सितंबर, मानो ये है तीस, अट्ठाईस और उनतीस दिन की फरवरी है। फरवरी क्या है, अट्ठाईस और उनतीस दिन की, बाकी सब इकतीस दिन का होता है। तो ये याद कर लिया, अप्रैल, नवंबर, जून, सितंबर, मानो ये है तीस, अट्ठाईस दिन की फरवरी है, बाकी सब इकतीस। तो मार्च दोस्तों इकतीस का महीना होता है। एक मार्च निकाल लीजिए, क्योंकि एक मार्च को मंगलवार बता रहा है तो उसको छोड़ दीजिए, तो बचा हुआ तीस दिन, ठीक। अप्रैल तीस का होता है तो तीस लिख लीजिए, ठीक। मई इकतीस का होता है, इकतीस लिख लीजिए। जून आपका तीस का होता है, तीस लिख लीजिए। जुलाई आपकी इकतीस होती है, इकतीस लिख लीजिए। टोटल दिन को लिखते जाएंगे, अप्रैल, नवंबर, जून, सितंबर, अगस्त आपका इकतीस होता है, इकतीस लिख लीजिए। अप्रैल, नवंबर, जून, सितंबर, अगस्त के बाद सितंबर आया तो ये तीस का होता है, अक्टूबर आपका इकतीस का होता है। अब सभी दिनों को जोड़ लीजिए, तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह तीन अट्ठारह तीन इक्कीस, इक्कीस और तीन दोस्तों हो जाएगा कितना, चौबीस, यानी दो सौ चालीस और सिंगल सिंगल वाला चार दो सौ चौवालीस और बाईस हो गया कितना, दो सौ छाछठ। जो ये दो सौ छाछठ आया है, अब क्या करेंगे, इस दो सौ छाछठ में दोस्तों हम सात से भाग देंगे, सप्ताह में सात दिन होते हैं, सात से भाग देंगे, देख लीजिए तो सात तरीके कितना हो जाएगा, सात तरीके इक्कीस, बचा पाँच छः सात वाले छप्पन, कितना छप्पन। अब यहाँ पर छप्पन पूरा पूरा कट जा रहा है, जीरो आ जा रहा है, यानी शेष यहाँ पर नीचे जीरो बच रहा है। तो 22 नवंबर को भी मंगलवार, 1 मार्च को जब मंगलवार है तो 22 नवंबर को भी मंगलवार आएगा, क्योंकि शेष जीरो है। अगर शेष एक होता तो उस कंडीशन में मंगलवार में एक जोड़ देते हैं, यानी बुधवार हो जाता, दो आता तो दो जोड़ देते तो बृहस्पतिवार आ जाता, लेकिन शेष कितना आया है, जीरो आया, तो मंगलवार में जीरो जोड़ेंगे तो मंगलवार ही रहेगा, यानी 1 मार्च को मंगलवार है तो 22 नवंबर को भी मंगलवार रहेगा। ऑप्शन में देखिए कोई नहीं दिया हुआ है, तो लास्ट वाला देखिए नॉन ऑफ these option, इसको टिक लगाएंगे, आगे बढ़ेंगे। अब आएंगे ओपन डाइस पे।
कह रहा है कि चार उत्तर आकृतियों में से उस आकृति को चुनिए जो आकृति बॉक्स के आकार से मोड़ने से बनेगी। यहाँ पर ओपन डाइस का क्वेश्चन है दोस्तों। यहाँ पर जैसे मान लीजिए ओपन डाइस के कंसेप्ट को समझ लेते हैं। इस तरीके से नंबर है, ठीक, और इस तरीके से इधर अगल बगल कोई है, पाँच और छः मान लेते हैं इसको। तो ये काम कैसे करता है, पहला वाला तीसरे के अपोजिट, दूसरा वाला चौथे के अपोजिट, और ये अगल बगल है एक दूसरे के अपोजिट होता है। और जो जिसके अपोजिट रहेगा वो कभी भी उसके बगल वाले फेस पे नहीं आएगा, ये आपको पता है। अब चलिए यहाँ पर क्वेश्चन देखिए, ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट होंगे, पहला वाला तीसरे के, दूसरा वाला चौथे के। यहाँ पर इसलिए ज़्यादा ये कन्फ्यूज़न खड़ी करेगा क्योंकि एक जैसे दो दो फिगर दे दिया है, एक जैसे दो दो दिया, यही चीज़ कंफ्यूज करेगी और उसी को हमें समझना है, वरना आप सेकेंडों में इसको सॉल्व कर लेते। ठीक है, नंबर वाला ये रहता है इस टाइप का, तो आप सेकेंडों में सॉल्व कर लेते, कुछ करना नहीं रहता। अब यहाँ पर देखिए, अब मान लीजिए कि ये कंडीशन कैसे बनती है इसमें। यहाँ पर देखेंगे पहला डाइस तो इसको बंद किया गया तो ऐसा बनाया, तो यहाँ पर एक वर्ग के अंदर वर्ग वाला है, इसको स्टार समझ लेते हैं। तो वर्ग के बगल में स्टार दिया हुआ है, जबकि कह रहा कि वर्ग और स्टार एक दूसरे के अपोजिट हैं। जब अपोजिट है तो बगल वाले फेस पे हो नहीं सकते, लेकिन लेकिन वही समझना है कि यहाँ पर हो सकता है कि मान लीजिए कि ये स्टार, मान लीजिए सपोज कीजिए इसके अपोजिट था इस वाले वर्ग के, लेकिन ये स्टार तो हो सकता है, ये स्टार ये वाला हो सकता है, तो ऐसी कंडीशन बनेगी। लेकिन यहाँ पर दोनों स्टार दे दिया है तो ये सारी कंडीशन यहाँ पर फेल मार जाएगी, क्योंकि अगर ये होगा तो ये नहीं होगा, ये होगा तो ये होगा, हर हाल में एक होना ही होना है, तो ये कंडीशन नहीं बने। यही काम इसमें भी हुआ है, अगर दोनों वही दे देगा, जैसे यहाँ पर भी वर्ग वाला दिया, यहाँ पर भी एक स्टार दिया, मान लीजिए कि इस स्टार के अपोजिट ये वर्ग वाला था, तो ये सपोज कीजिए मान लीजिए कि नहीं है, यहाँ पर कोई और है, ले एक तो, तो है तो एक तो दूसरा रहता तो बात बन जाती, लेकिन जब दोनों दे दिया, एक तो नहीं होगा तो एक तो, तो हर हाल में होगा, तो ये भी कंडीशन जब यहाँ ऐसी कंडीशन कम बनेगी, एक दिया रहे और एक न दिया रहे तब बनेगी, और दोनों अगर दे देगा तो किसी तरीके से नहीं बन पाएगी। वही काम यहाँ पर दिया, ये तो ऑलरेडी एक दूसरे के अपोजिट है और दोनों अगल बगल वाले फेस पर दिया, ये भी नहीं बनेगा, तो डी तो हर हाल में बनेगा जब तीन तो गलत है। तो इसको देख लेते हैं, यहाँ पर देखिए स्टार के अपोजिट वर्ग वाला होता है, लेकिन यहाँ पर वर्ग वाला दिया तो कैसे बनेगा, उसकी वही तो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। मान लीजिए कि इसमें जो है एक बार और देखिए इसको, यहाँ पर स्टार के अपोजिट ये वर्ग वाला दिया है, हो सकता है कि ये वर्ग वाला ना हो, यहाँ पर ये वर्ग वाला हो। जब ऐसी कंडीशन में भी हो सकता है, ऐसी कंडीशन जब बनेगी तो दो तो जब एक जैसे रहेंगे, अगर एक तो दिया है तो दूसरे वाले को मान लेंगे वहाँ पे। और यहाँ पर देखिए एक त्रिभुज दिया हुआ है तो ये बन जाएगा, option D is the right answer. समझ में आई। नेक्स्ट numberanalogy का क्वेश्चन है, बहुत ईजी है, अब आप लोगों के लिए है ये सारी चीज़ें, आपको फटाफट कमेंट करना है। कह रहा है कि 20 का संबंध जैसे 205 से है, 105 का संबंध जैसे 1055 से है, वैसे 75 का संबंध किससे होगा। इसको दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। समझिए यहाँ पर 20 से 20 5 बनाया, यानी कि 20 के आगे 5 जोड़ा है, यहाँ पर 105 से 10 55 बनाया, यानी 105 के आगे 5 जोड़ा है। इसी तरीके से हम 75 के आगे सिर्फ 5 लगा दें, 755 आपका आंसर हो जाएगा, A is the right answer. दूसरा तरीका ये है जो कि थोड़ा सा टाइम लेने वाला है, जैसे 20 में मैं 10 का गुणा कर दूँ तो दोस्तों कितना हो जाएगा, 200 हो जाएगा। उसके बाद इसमें 5 जोड़ूँ तो 205 होगा। इसी तरीके से इसमें भी मैं अगर 10 का गुणा करके और 5 जोड़ूँ तो ये आपका आएगा। क्या ज़रूरत है, जब सीधे उंगली से घी निकल रहा है तो उंगली टेढ़ी मत कीजिए, यहाँ पे नहीं निकलेगा वहाँ पे टेढ़ी कर लीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे सीरीज का क्वेश्चन कह रहा है कि यहाँ पे कौन सी संख्या होगी, कह रहा है सत्रह से इक्कीस, इक्कीस से तीस, तीस से छियालीस से इकहत्तर बन रहा है। तो इसके पैटर्न को समझते हैं किस मतलब हिसाब से ये बढ़ रहा है। जैसे सत्रह से इक्कीस हो रहा है तो आप कहेंगे प्लस चार हो रहा है, इक्कीस से तीस हो रहा है तो कहेंगे प्लस नौ हो रहा है, तीस से छियालीस हो रहा है तो कहेंगे प्लस सोलह हो रहा है, छियालीस से इकहत्तर हो रहा है तो कहेंगे प्लस एक पच्चीस हो रहा है। अब ये बन क्या रहा है, आप देखेंगे ये सब परफेक्ट स्क्वायर है, यानी चार क्या है, दो का स्क्वायर है, नौ क्या है, तीन का स्क्वायर है, सोलह क्या है, चार का स्क्वायर है, पच्चीस क्या है, पाँच का स्क्वायर है। इस क्रम में अगर दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर बना, इसका मतलब नेक्स्ट स्टेप छः का स्क्वायर आना चाहिए, यानी छः का स्क्वायर होता है छत्तीस, यानी प्लस छत्तीस जोड़ देंगे एक इकहत्तर में तो आपका हो जाए छः एक सात, सात तीन दस, यानी एक सौ सात। Option C is the right answer. जिसका आंसर आए कमेंट कीजिएगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पर कह रहा है दोस्तों कि ये मिसिंग संख्या क्या होगी, मिसिंग संख्या क्या होगी। अब आपको मैं बता दूं यहाँ पर दो सौ बहत्तर कैसे आया, अगर हमें पता चल जाए तो ये मिसिंग संख्या हम निकाल लेंगे। तो उसका तरीका क्या है, तरीका यही है कि जो ऊपर वाली छोटी छोटी संख्या दी हुई है उसी से हम दो सौ बहत्तर लाएंगे। कौन सा कंसेप्ट लगाएंगे, कौन सी ट्रिक लगाएंगे, वही हमें समझना है। जैसे दो सौ बहत्तर थोड़ा सा बड़ी संख्या है, जब बड़ी संख्या है तो हम इसका क्यूब करके देखेंगे, दोनों का क्यूब करेंगे तो दो दूना चार दूना के आठ और चार चौको सोलह चौको चौंसठ आ रहा है, चौंसठ आ रहा है, बात बन नहीं रहेगा, दोनों को जोड़ेंगे तब भी बात नहीं बनेगी। अगर गुणा करें तो आठ चौको बत्तीस, आठ छः को अड़तालीस, नहीं बहुत ज़्यादा हो रहा है, बात नहीं बन रही है। तो क्या करेंगे, पावर को और बढ़ा देते हैं, पावर को और बढ़ा देते हैं, चार चार पावर कर देते हैं, चार चार पावर कर देते हैं। तो दो दूना चार दूना आठ दूना का सोलह हो जाएगा, चार चौको सोलह चौको चौंसठ चौको दो सौ छप्पन हो जाएगा। अब जोड़ करके देखिए तो छः दूना बारह, सात दो सौ बहत्तर आ गया, बिल्कुल सही, यानी चार पावर करिए और जोड़ करके बताइए यहाँ पे क्या आएगा और उसका आंसर कमेंट कीजिए। क्लियर। नेक्स्ट codingdecoding का क्वेश्चन कह रहा है कि आर्मी बराबर आठ नौ पाँच दो लिखा हुआ, मैन बराबर पाँच सौ चौरासी लिखा हुआ, तो नारी बराबर क्या होगा। चलिए इसको देखते हैं। तो इसमें आपको ज़रूरत पड़ेगी A to Z, A to Z एक से लेकर के छब्बीस तक नंबर की, जो कि आपको याद होना बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ इसके उल्टे क्रम की भी, जैसे ए का जेड होता है, बी का आपका वाई होता है, सी का आपका एक्स होता है, ये उल्टे क्रम भी याद होने चाहिए। तो अगर हम सीधे पहले क्रम में देखते हैं तो ए होता है पहले स्थान पे, आर होता है अठारहवें स्थान पे, एम होता है तेरहवें स्थान पे और वाई होता है आपका पच्चीसवें स्थान पर। अगर इनको जोड़ते हैं, जोड़ते हैं तो क्या आएगा, पाँच तीन आठ, आठ दूना सोलह, एक सत्रह, सत्रह दो दो चार एक पाँच, संतावन आएगा। और बहुत फ़र्क है, अगर ऐसे नहीं देखेंगे तो एक और तरीका देखने का कि एक को लिखिए, अट्ठारह के दोनों अंकों को जोड़ दीजिए, आठ एक नौ हो जाएगा, ऐसे तेरह के दोनों अंकों को जोड़ दीजिए, तीन एक चार हो जाएगा, ऐसे पच्चीस के दोनों अंकों को जोड़ दीजिए, पाँच दो सात हो जाएगा, उन्नीस सौ सैंतालीस, तब भी नहीं आ रहा है। क्या करें कि अब इसके इसी मैंने क्या कहा, जहाँ ज़रूरत पड़ेगी सीधी उंगली से ना घी निकले तो टेढ़ी कर लेंगे, तो यही काम यहाँ पर करना है। जैसे ए है, ए का अपोजिट क्या होता है, जेड होता है, ऐसे आर का अपोजिट आई होता है, ऐसे ही एम का अपोजिट एन होता है, ऐसे वाई का अपोजिट दोस्तों बी होता है। अब इनके नंबर कर दीजिए, जेड का छब्बीस, आई का नौ, एन का चौदह, बी का दो। अब इनके अंकों को जोड़ दीजिए, छः दो आठ हो जाएगा, नौ वैसे ही लिख, एक अंक वाले को वैसे ही लिख देंगे, दो अंक वाले को जोड़ लेंगे, चौदह है तो इसके दो अंक है तो इसमें जोड़ लीजिए, चार एक पाँच हो जाएगा और दो को वैसे ही लिख लीजिए। अब देखिए नवासी बावन आया है क्या, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। ऐसे ही दोस्तों यहाँ पर भी करेंगे, एम जो है, एम का उल्टा एन होता है, ए का उल्टा जेड होता है, एन का उल्टा एम होता है। अब देखिए एन होता है चौदह पे, एन होता है छब्बीस पे, एम होता है दोस्तों तेरह पे, जोड़ लीजिए, चार एक पाँच हो गया, छः दो आठ हो गया, तीन एक चार, पाँच सौ चौरासी, बिल्कुल सही है। अब नारी को भी ऐसे ही हमें करना है। नारी का अगर देखें तो एन का अपोजिट एम, ए का अपोजिट जेड, आर का अपोजिट आई, वाई का अपोजिट बी। अब यहाँ पर करिए एम तेरहवें पोजीशन पे, जेड छब्बीस पे, आई नौ पे, बी दो पे। अब जोड़ लीजिए दो अंक वालों को, तीन एक चार हो जाएगा तेरह वाले में, और यहाँ पर दो छः दो आठ हो जाएगा, और नौ को वैसे लिख लेंगे, दो को भी वैसे लिख लेंगे, एक अंक वाले को वैसे ही लिख लेना है और दो अंक वालों को जोड़ लेना है दोनों अंकों को। अड़तालीस बानवे देखिए तो option B is the right answer. Next Venn diagram. Venn diagram में आप जानते हैं कि जितने नाम रहते हैं उतने सर्किल का यूज़ करके उनके रिलेशन को देखना रहता है। जैसे हाथी, बिल्ली, घोड़ा है, तीन नाम है, मान लीजिए तीन तो सर्किल मैंने बनाया, अब तीनों सर्किल को मैंने ले लिया। जैसे हाथी एलिफेंट ई होता है, बिल्ली कैट सी होता है, घोड़ा हॉर्स एच होता है, ठीक है। मैंने यहाँ पे तीन नाम लिया, तीन सर्किल इस तरीके से बना लिया। अब हमें ये देखना है कि इनका आपस में रिलेशन तो कुछ नहीं है। जैसे हाथी का बिल्ली से, बिल्ली का घोड़े से, घोड़े का बिल्ली से, बिल्ली का हाथी से, इस तरीके से, या घोड़े का हाथी से कोई रिलेशन तो नहीं है। आप कहेंगे बिल्कुल कोई रिलेशन नहीं होता, जानवर तो सभी होते हैं, लेकिन ये सभी के सभी अलग जात बिरादरी के होते हैं। एक जैसे मान लीजिए इंसान तो सभी हैं लेकिन धर्मों में बटे हुए हैं, सेम वही चीज़ यहाँ पर है। तो हम करेंगे क्या, इसके डायग्राम को कैसे बनाएंगे, देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, हमने हाथी एलिफेंट को ले लिया, यहाँ पर मैंने कैट को ले लिया और यहाँ पर मैंने हॉर्स को ले लिया। तीनों अलग अलग इस तरीके से चिपकेंगे नहीं, अलग रहेंगे, क्योंकि तीनों में कोई रिलेशन नहीं है। ऑप्शन ए देखिए बिल्कुल सही है। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों कह रहा है कि मिसिंग संख्या, मिसिंग अल्फ़ाबेट, दो चीज़ें निकालने के लिए कह रहा है। इसका रूल ये कहता है कि पहले पहले को सबको लीजिए, जैसे यहाँ टी पे ले लेंगे, यहाँ पर आर पे ले लेंगे, यहाँ पे पी ले लेंगे, यहाँ पर एन ले लेंगे, तो यहाँ पर लिख लेंगे टी आर पी एन, ठीक। अब इन यहाँ पर मिसिंग अल्फ़ाबेट आ जाएगा। पहला वाला भी फट से निकाल लेते हैं, इसमें नंबरिंग करेंगे, जैसे टी बीस पे होता है, आर अट्ठारह पे होता है, पी सोलह पे होता है, एन चौदह पे होता है। अब देखेंगे ये घट रहा है बढ़ रहा है, किस पैटर्न में घट बढ़ रहा है, तो बीस से अट्ठारह बना माइनस दो हुआ, अट्ठारह से सोलह बना माइनस दो हुआ, सोलह से चौदह बना माइनस दो हुआ। तो नेक्स्ट स्टेप माइनस दो करेंगे तो बारह बनेगा। बारहवीं पोजीशन पे आता है एल, ऑप्शन में देखेंगे तो दो जगह एल दिख रहा है, तो ऑप्शन की तरफ आपकी नज़र हमेशा होनी चाहिए, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि सिर्फ एक ही में एल दिया रहेगा, आप एक ही बार में निकाल लेंगे, टाइम बचा लेंगे। और एग्जाम में दोस्तों एक एक दो दो सेकेंड की टाइम होती है, ठीक है, सबकी वैल्यू होती है एक एक से दो दो सेकेंड की, तो इस तरीके से टाइम बचाया जाता है। कोई बात नहीं, एक चीज़ की तो टाइम बच जाएगी, क्योंकि सत्रह सब में दिया हुआ है, तो हमें संख्या वाला मैटर देखना ही नहीं है। बाकी बचा हुआ ए बी सी डी दूसरा वाला सब, तो वो तो सीरियल क्रम में दिख रहा है। देखिए ए से बी बन रहा है, बी से सी बन रहा है, सी से डी बन रहा है, आगे क्या होगा ई आएगा, और क्या एल ई हो गया, और सत्रह दिया हुआ है। आपका आंसर देखिए कौन सा, option C is the right answer. Next.
ये फटाफट कमेंट कीजिए, बहुत आसान है। कह रहे मेढक का संबंध जैसे टर्राना से वैसे उल्लू का संबंध क्या होगा? यानी यहाँ पे एक चीज़ समझ में आ गई होगी, इनकी आवाज़ जो निकलती है वो दिया हुआ है। यानी मेढक क्या आता है, टर टर करता रहता है, बरसात में देखते ही है और बरसात का सीज़न भी चल रहा है। अब यहाँ पर उल्लू क्या करता है, उल्लू किसकी आवाज़ कैसे निकलती है, उल्लू की आवाज़ कैसे निकलती है, ज़रा कमेंट कीजिए आप लोग। चलिए देखिए यहाँ पर देखिए अपने कमेंट को मिलाइए, option D is the right answer, यानी होठ की आवाज़ निकलता है। नेक्स्ट, यहाँ पर दर्पण नहीं बल्कि जल है, जल वाला दिया हुआ है, कोई दिक्कत की बात नहीं, एकदम इजी होता है। यहाँ पर मान लीजिए कि जल प्रतिबिंब है, इस तरीके से जल प्रतिबिंब, रूल क्या कहता है, जैसे ए है ना, ये लंबवत ऐसे नीचे से ऊपर हो जाता है, यानी ए का जल प्रतिबिंब ऐसे हो जाएगा, टी है ना, इसका जल प्रतिबिंब ऐसे हो जाएगा। क्या होता है, ऊपर से नीचे चेंज कर जाता है। जैसे यहाँ पर अगर त्रिभुज आकृति के रूप में जैसे त्रिभुज दिया हुआ है तो क्या होगा, वो ऐसे हो जाएगा, ऊपर से नीचे चेंज होते हैं और कुछ नहीं होता है। जैसे यहाँ पर दिया हुआ ये फिगर, इसका यहाँ पर एम एन पे कोई जल रखा है, एम एन पे जल रखा है और उसका पूछ रहा प्रतिबिंब कैसा होगा, तो ये क्या हो गया, पहले तो ये पूरा का पूरा ऊपर से नीचे चेंज हो जाएगा। क्या होगा, ऊपर से नीचे चेंज हो जाएगा, यानी दो वाला हिस्सा क्या होगा, दो वाला ये नीचे हो जाएगा और तीन वाला हिस्सा ऊपर हो जाएगा, ठीक। उसके बाद ये जो त्रिभुज होंगे ये भी आपस में क्या होंगे, ऊपर से नीचे, देखिए तीन वाला क्या होगा, ऊपर होगा, साथ साथ सबके नोक ऊपर की तरफ है तो सबके नोक नीचे की तरफ इस तरीके से हो जाएंगे तीन वाला, ठीक। और दो वाला भी ऐसे ही ऊपर की तरफ नोक है तो इसका भी नीचे की तरफ नोक ऐसे हो जाएगा। और यहाँ पर जो ये बगल वाले में त्रिभुज दिया हुआ है इसका नोक नीचे की तरफ है तो ये ऊपर की तरफ हो जाएगा। इस तरीके का फिगर अब मिलाइए, ये तो वैसे ही गलत, ये भी गलत, ये भी इधर वाला नीचे ही है गलत, यानी option A is the right answer. Clear. Next, counting figure से रिलेटेड पूछ रहा है वर्ग की संख्या। चलिए इस रूल को समझते हैं। देखिए अगर ऐसा दिया हुआ हो डायग्राम और पूछे कि वर्ग की संख्या कितनी होगी तो हमें नंबरिंग करनी है। कैसे, देखिए एक दो, रो और कॉलम दोनों की, एक दो तीन। अब उसके बाद करना क्या है, लास्ट लास्ट वाले से चलेंगे, जैसे यहाँ पर तीन का दो में गुणा करेंगे, दो का एक में करेंगे। अब यहाँ पर एक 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 एक्स्ट्रा फालतू हो रहा है तो यहाँ पे जीरो बना के एक दूसरे का गुणा कर देंगे तो वो जीरो आ जाएगा, तो इसलिए उसको बेटर होगा कि छोड़ दें, जिसका जोड़ा नहीं बनेगा लास्ट वाले को छोड़ देंगे। बाकी जिनका जोड़ा बनाए, जैसे नीचे से चलेंगे तीन और दो का बनाए तो तीन गुणे दो लिख लेंगे, ऐसे दो एक का बनाए तो दो गुणे एक लिख लेंगे, तीन दुना के छः, दो एक अन्य दो, यानी आठ। इसमें कितने हो गए वर्ग, आठ हो गए। अगर यही ऐसे दे दिया है तो यानी जिनका सबका जोड़ा बने जैसे ये है, तो यहाँ पर भी वही काम करेंगे, एक दो इस तरीके से, एक दो इस तरीके से, यहाँ पर इस तरीके से चलेंगे जोड़ा बना करके, यानी दो का दो में गुणा करेंगे और एक का एक में गुणा करेंगे, ये दो दूना के चार हो जाएगा, एक एक अन्य हो जाएगा, दोनों को जोड़ेंगे पाँच हो जाएगा। यानी कि ऐसा अगर वर्ग है तो दोस्तों उसमें पाँच होंगे, ऐसा है तो आठ होंगे। बस इसी पे देखिए ये जो मैं तरीका बताया हूँ कितना भी ज़्यादा रहे, जैसे मान लीजिए कि इस तरीके से दे दिया जाए, इस तरीके से कितना भी रहे सब पे ये रूल लगेगा, सबसे सब बहुत शानदार ये ट्रिक है, सब पे काम करेगी। चलिए अब चलते हैं इसमें देखते हैं। देखिए ये आपका है, इस पर ध्यान दीजिए तो ये सेम टू सेम ऐसा है, यानी ये आठ वाला है। और ये अंदर आपका दिख रहा है, ये आपका अंदर जो दिख रहा है ये ये पाँच वाला है। इधर भी देखिए पाँच वाला है, और ये तो एक तो है ही है, कोई मैटर ही नहीं इसका, एक है। सबको जोड़ लीजिए, पाँच पाँच दस एक ग्यारह आठ उन्नीस, option A is the right answer. Next, न्याय और निगमन सिलोजिज्म का क्वेश्चन। देखिए इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न होती है, लेकिन मैं तरीका जैसा बताऊंगा आप आज के बाद कोई दिक्कत नहीं होने वाली आप लोगों को। समझिए, कथन इसमें दिया रहेगा, निष्कर्ष दिया रहेगा, कथन को पढ़ेंगे, वेन डायग्राम बनाएंगे और उस वेन डायग्राम से निष्कर्ष को मिला करके चेक करेंगे कौन सा निष्कर्ष सही है कौन सा गलत है। बस इतना ही करना रहता है और कुछ नहीं है। चलिए देखते हैं। कह रहा है कि कुछ पौधे सब्जी हैं। क्या कह रहा है? कुछ पौधे, तो क्या करेंगे, कुछ इस पौधा बनाएंगे। ये आपका क्या है, पौधा। इसमें भी सर्किल वाला, जैसे वेन डायग्राम बनाए तो वैसे ही, जैसे यहाँ पे पौधा है और उसके बाद सब्जी, तो कुछ कह रहा है तो कुछ हिस्सा इस तरीके से हम लेंगे और इसको हम क्या करेंगे, सब्जी मान लेंगे। तो इससे ये पता चल रहा है कि कुछ पौधा क्या है, इतने से ये घेरा हुआ जो हिस्सा है, क्या कुछ पौधा सब्जी है। आगे क्या कह रहा है, सभी सब्जियां विटामिन है, सभी सब्जियों को विटामिन बता रहा है। तो ये जितनी सब्जियां हैं उसको क्या करेंगे हम, विटामिन के अंतर्गत ऐसे ले लेंगे और ये क्या हो जाएगा, विटामिन हो जाएगा। एक चीज़ आप नोट करेंगे, सभी सब्जियों को विटामिन लेने के चक्कर में हमने पौधे को भी विटामिन के अंतर्गत डाल दिया। इस वाले पोर्शन को देखिए, पौधे को भी हमने क्या किया, विटामिन के अंतर्गत डाल दिया। तो इस चीज़ को अपने दिमाग में रखना है और उस हिसाब से निष्कर्ष को देखना है। ठीक, चलिए निष्कर्ष देखते हैं क्या कह रहा है। पहला निष्कर्ष कह रहा है कुछ विटामिन पौधे हैं, कुछ विटामिन पौधे, बिल्कुल सही बात है, वही चीज़ मैं अभी समझाने की कोशिश कर रहा था। देखिए ये पौधा क्या हुआ, कुछ पौधा विटामिन के अंतर्गत चला गया है, सभी सब्जियों को विटामिन में डालने के चक्कर में कुछ पौधा भी विटामिन में चला गया। तो ये तो बात बिल्कुल सही है डायग्राम के हिसाब से, तो हमें उसको सही का टिक लगा देना है, यानी ये सही है। आगे कह रहा है कि कुछ विटामिन सब्जियां हैं, कुछ विटामिन, जब सभी की सभी सब्जियां कह रहा विटामिन है तो क्या कुछ विटामिन सब्जियां नहीं होंगी? बिल्कुल सही होंगे, बिल्कुल होंगी, ये भी सही है। आगे कह रहा है कि कोई विटामिन पौधा नहीं है। अभी कह रहा है कि कुछ पौधा विटामिन, अब कह रहा है कोई विटामिन पौधा नहीं है, ये तो बिल्कुल गलत है, ये तो सरासर नाइंसाफ़ी वाली बात कर रहा है। ठीक है, तो दो तो सही निकला, एक तो गलत निकला, क्या दिक्कत थी, आसान था कि नहीं था? तो देखिए केवल निष्कर्ष एक और दो सही है, option B is the right answer. तो दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो पसंद आए होगी। मिलेंगे ऐसे शानदार धमाकेदार के साथ अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।